नमस्कार मित्रों, मैं rajeev kushwaha फिर से आ गया हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ बहुत ही प्यारा Song Neela aasmaan so gaya from the movie Silsila. तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आप लोग देख सकें मेरे नए नए अपलोडेड वीडियो सबसे पहले। और मित्रों, मेरे वीडियोस को लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। तो मित्रों, एक जानकारी और दे दें आपको, जिन भाइयों को online keyboard piano class join करना हो तो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है। मेरा कांटेक्ट नंबर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और वीडियो पे भी शो हो रहा है। जिन भाइयों को ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना हो वो मुझसे कांटेक्ट कर सकता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Song का स्केल है सी शार्प मेजर, जिसका कार्ड ये रहा। तो मित्रों, सबसे पहले संतूर का म्यूजिक पार्ट है, देखिएगा कैसे प्ले करना है। एक बार टाइमिंग में प्ले करूंगा और एक बार आपको स्लोली बताऊंगा, देखिएगा। कुछ इस प्रकार आपको प्ले करना है। तो मित्रों, संतूर के म्यूजिक के बाद फिर फ्लूट का म्यूजिक पार्ट आ जाता है। देखिए, पहले मैं टाइमिंग में प्ले कर रहा हूँ, बाद में स्लोली बताता हूँ, देखिएगा। तो फ्लूट पहले टाइमिंग में देखिएगा। तो चलिए अब स्लोली देखिएगा। फिर इसके आगे का पार्ट, ये मित्रों ऐसा प्ले हुआ है कि बहुत स्लोली नहीं समझा सकते हैं। एक बार पूरा म्यूजिक पार्ट मैं स्लोली बता रहा हूँ, देखिएगा और सीखिए। इसके बाद इसके बाद मित्रों मंडोलियन का म्यूजिक पार्ट आ जाता है। मैं आपको सितार पे प्ले करके बता रहा हूँ, पहले टाइमिंग में देखिएगा, बाद में स्लोली बताता हूँ। कुछ इस प्रकार आपको प्ले करना है। तो चलिए अब वन फिंगर से स्लोली देखिएगा। तो मित्रों इतना था प्रील्यूड। तो अब चलिए स्थायी के बोल को सीख लेते हैं। लाइन है Neela aasman so gaya, फिर आगे लाइन है Neela aasman so gaya. फिर सिंगर की गुनगुनाहट है, देखिए कैसे प्ले करना है आपको। इसकी दूसरी लाइन, फिर आगे लाइन आती है नीला आसमान खो गया। तो मित्रों इतना था प्रील्यूड और स्थायी। तो अब चलिए फर्स्ट इंटरल्यूड और अंतरा के बोल को सीखते हैं। फर्स्ट इंटरल्यूड में फ्लूट का म्यूजिक पार्ट है, पहले मैं टाइमिंग में प्ले कर रहा हूँ, बाद में स्लोली step by step बताता हूँ। कुछ इस प्रकार आपको प्ले करना है। तो अब चलिए step by step सीखते हैं। तो चलिए अब स्लोली देखिएगा। तो मित्रों इतना पार्ट प्ले करने के बाद इसके आगे का देखिए पार्ट कैसे प्ले करना है आपको। तो चलिए एक बार मैं पूरा म्यूजिक पार्ट स्लोली बता रहा हूँ, देखिएगा।
तो मित्रों इतना था इंटरल्यूड। तो अब चलिए अंतरा के बोल को सीखते हैं। लाइन है ओ ओह, देखिए कैसे प्ले करना है इतना। फिर लाइन आती है ओस बरसे रात भीगे होंठ थर्राए। देखिएगा ये लाइन कैसे प्ले करना है आपको। इसके बाद मित्रों संतूर का म्यूजिक पार्ट आ जाता है। देखिएगा कैसे प्ले करना है आपको, पहले टाइमिंग में, बाद में स्लोली। तो चलिए स्लोली देखिएगा। यहाँ पे आपको नौ बार प्ले करना है जी शार्प नोट, फिर ये अप नोट भी नौ बार प्ले करना है, फिर इसके आगे तो इस प्रकार आपको प्ले करना है। फिर आ, फिर आगे लाइन आती है धड़कने कुछ कहना चाहें कह नहीं पाएं। देखिएगा ये भी इसी प्रकार प्ले होगा। फिर आगे लाइन आती है हवा का गीत मध्यम है। देखिए ये लाइन कैसे प्ले करना है आपको। फिर मित्रों संतूर का म्यूजिक पार्ट आ जाता है। देखिएगा कैसे प्ले करना है आपको, पहले टाइमिंग में देखिएगा, कुछ इस प्रकार आपको प्ले करना है। तो चलिए स्लोली देखिएगा। जी नोट नौ बार आपको प्ले करना है, सी नोट भी नौ बार प्ले करना है और डी शार्प नोट भी नौ बार प्ले करना है। देखिएगा टाइमिंग में।
फिर मित्रों आगे लाइन आती है हवा का गीत मध्यम है। फिर इसके बाद लाइन आती है समय की चाल भी कम है। फिर लाइन आती है Neela aasman so gaya. फिर आगे लाइन आती है Neela aasman so gaya. तो मित्रों इतना था फर्स्ट इंटरल्यूड। तो अब चलिए सेकेंड इंटरल्यूड और अंतरा के बोल को सीखते हैं। सेकेंड इंटरल्यूड में सबसे पहले मेलो ट्रम्पेट का म्यूजिक पार्ट है। देखिएगा कैसे प्ले करना है आपको, पहले टाइमिंग में, बाद में स्लोली। चलिए वन फिंगर से देखिएगा। इसके बाद मंडोलियन का म्यूजिक पार्ट है, मैं संतूर पे प्ले करके बता रहा हूँ। पहले टाइमिंग में देखिएगा, इसके बाद स्लोली। कुछ इस प्रकार आपको प्ले करना है। तो चलिए आप स्लोली देखते हैं। दस बार आपको सी शार्प नोट प्ले करना है। फिर इसका दूसरा पार्ट सी नोट को भी दस बार प्ले करना है। फिर इसका तीसरा पार्ट ए शार्प नोट को भी दस बार प्ले करना है। फिर इसका चौथा पार्ट देखिए, जी शार्प नोट को भी दस बार प्ले करना है। तो चलिए एक साथ मैं प्ले कर रहा हूँ, देखिएगा। तो मित्रों इतना था सेकेंड इंटरल्यूड। तो अब चलिए अंतरा के बोल को सीख लेते हैं। लाइन है, हो मेरी बाहों में शर्माते लजाते ऐसे तुम आए। देखिएगा ये लाइन कैसे प्ले करना है।
इसके बाद मित्रों फ्लूट का म्यूजिक पार्ट आ जाता है। देखिएगा कैसे प्ले करना है आपको। पहले टाइमिंग में देखिएगा, इस प्रकार प्ले करना है। चलिए स्लोली देखिएगा। फिर इसके बाद लाइन आती है कि जैसे बादलों में चांद धीरे धीरे आ जाए। देखिएगा कैसे प्ले करना है आपको। इसके आगे लाइन है ये तन्हाई ये मैं और तुम। देखिएगा। इसके बाद संतूर का म्यूजिक पार्ट आ जाता है। मैं गिटार पे प्ले करके बता रहा हूँ। पहले टाइमिंग में देखिएगा, बाद में स्लोली कुछ इस प्रकार आपको प्ले करना है। तो चलिए वन फिंगर से देखिएगा, नौ बार प्ले करना है जी शार्प नोट। फिर इसके आगे डी शार्प नोट को भी नौ बार प्ले करना है। फिर इस, इसके आगे कैसे प्ले करना है देखिएगा। तो फिर मित्रों आगे लाइन आती है ये तन्हाई ये मैं और तुम, जमी भी हो गई गुमसुम। देखिएगा कैसे प्ले करना है आपको। ये Neela aasman so gaya. फिर इसके बाद फ्लूट का म्यूजिक पार्ट आ जाता है। देखिएगा कुछ इस प्रकार प्ले करना है। फिर से देखिएगा स्लोली।
फिर इसके बाद लाइन आती है Neela aasman so gaya. फिर फ्लूट का म्यूजिक पार्ट आ जाता है, देखिए कैसे प्ले करना है आपको, कैसे। फिर सिंगर की गुनगुनाहट है लारा लारा लाला लारा ला, देखिए कैसे प्ले करना है। इसके बाद फिर फ्लूट का म्यूजिक पार्ट है, देखिए कैसे प्ले करना है आपको, वन फिंगर से देखिए। फिर सिंगर की गुनगुनाहट है लारा लारा लाला लारा ला हो। इसके बाद फिर फ्लूट का म्यूजिक पार्ट आ जाता है, देखिएगा कैसे प्ले करना है, वन फिंगर देखिए। फिर लाइन आती है Neela aasman so gaya. इसके बाद फिर फ्लूट का म्यूजिक पार्ट आ जाता है, देखिएगा। तो मित्रों इतना था ये Song, आशा करता हूँ आप लोग समझ चुके होंगे, सीख चुके होंगे। तो मित्रों वीडियो समाप्त करने से पहले मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोग मेरा वीडियो देख लेते हो और Song भी सीख लेते हो, लेकिन मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो। तो प्लीज़ मित्रों ऐसा मत किया करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, भी हो सके तो वीडियो को लाइक शेयर भी कर दिया करें, एक प्यारा सा कमेंट्स लिख दिया करें। तो मित्रों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।